तो इधर में दो दिन से कोई वीडियो नहीं बना रही थी मैं सूश रही थी कि आप लोगों से सेर कर दो लेकिन मैं आप जो क्या बता हूँ मेरे भाई की तपयत बहुत ज़्यादा फराब हो गई थी क्योंकि मम्मी की मेरी तपयती घर काफी दिन से ठीक नहीं चल लई थी मम्मी मेरी घर में एक बार गिर गई थी तो उनके कल्दी में चोट लग गई थी तो मतलब एक्सरा हुआ था टूटा उटा तो कुछ भी नहीं था लेकिन अब यह थोड़ा एज उमर भी है तो उनके हाथ को बहुत ज़्यादा तकलीफ पहने लगी तो हाथ इस तरीके से उठता नहीं था कोई काम नहीं कर पाके थी तो कई डाप्टरों गो दिखाए लेकिन कुछ भी फायदा नहीं हुआ तो आज दो-तिन दिन हो गया तो भाई मेरा जो है यहावाद के सबसे मशुरूर कार्ट के शर्मा है नेरो लॉजिस्ट है तो बस उनी को गई थी दिखाने भाई लेके गया पहले पांची बजे नंबर वहां लेका है तो पांच बजे वहां नंबर लेके फिर घर आया फिर साड़े बारा बजे ममी को फिर लिवा की गया ड़क्तर को दिखाया दिखाने के बाद आस्पताल से वापस आ रहा था तो अचानक से उसको गर्मी लगी लगी या फिद्वान जाने क्या हुआ तो वह पानी से मुझ धुला दूले के बाद वह बेवोस हो गया और इतना ना लिए का करो मारत ने भी मुझ पूरा स्थे दी तब सी खांपने लगा दी कुछ से फिर मैं ये कि ये फांग से मेरे हस्बंट जो है घर में थे पिर मैंने इनको कहा ये सुनिया इधर मेरे मुझ से आवाज नहीं निकल गए थी कि मैं क्या बोलती है मुझे डाट के कहते कु अब्लौ कोई अड्मिट ही नहीं कर दा था क्योंकि ममी जो पैसा लेके गए ती वह सिर्फ अपने दवा के लिए लेके गए उनके पर्स में सिर्फ 1 500 रुपया उनके पर्स में 1000 रुपया पड़ा था बिना पैसे कि और कोई हाथ ही नहीं आग से लड़ा रहा तक होता है न लुकोस्ट चैने लगा ट्रिप्स शहरे है उसके बाद दग लगे कि नाख से ब्लड बंधी नहीं हो रहा था था नाख से आ कि मुंह से आ रहा था मुझे जिए ममी पत्रिशाद और पापा मेरे अभी साहँ डेट साल हो गया उसकी तब हो गया गर कोई गार्चे ने ममी पार खब लेक्टों की तब ठीक नहीं कि अभी मार पर रशान ही मुझे मैं उनको क्या डाड़ा सुना हो मेरे पुदे हां पर कांप रहती कि बगवान क्या हो गया था मा को दिखाने लेकिन अभी बिल्कुल रूने लगी क्या है मेरे बच्चे मुझे राटने लगे कि ममी तुम क्यो रो रही है तुम क्यो रो रही है मुझे तुम क्यो रो र तो तीन दिन पहले उसकी तो कंडिशन बहुत था कि बहुत था फिर उसके बार जो है तो दूसरे दिन पर कोई ब्रड जांच गयी जो है जांच रिकोर्ट हुई फिर उसे बाद वह तो नारमल आई पर दूसरे दिन डॉक्टर समझ नहीं पारा था कि ब्लड कहां से आ रहा तो भी नारमल आया तो डॉक्टर ने कहा कि यह हीट स्ट्रूक आया था और बच गया लड़का क्योंकि नाक से ब्लड आ गया अगर ब्लड नहीं आया होता तो दिकत बहुत ज़्यादा हो जाती जो है तो अभी कल से ठीक है मैं फिर यह मेरे हस्बें साड़े पाँवजे बहुर में ही यह चले गया मैं भी जाने के कह रहे है कि मुझे ढाटने लगे का है तुम क्या करने जाओगी मैं जाओंगा वहां दौड़ भूपोंगा कि मैं तुम को लेक तुम ही जाना तुम दॉक्तर मैं जाना रुक्या फिर मुझे चलाने लगे फिर मैं कुछ नहीं होले फिर जब सब कुछ हो गया कल से उसका मतलब कंड्रोल हुआ है अराम है उसको जो है लेकिन डॉक्तर ने बहुत इतिहार को सौधाने बतने के लिए कहा है खाने पीने का हर चीच का जो है तो काफी क्व इस अदर साथ पहले मेरा भाई ड्रिंक भी बहुत जादा लेता था जिसे सरीर उसकी बिलकुल कंजोर हो गई है लेकिन फिर हमने दबा हुआ असको दिया तो छूट गई इसकी अंदर से उसके सारे सरीर बिलकुल कंजोर हो गए हैं तो कल से आराम है जब मेरे हस्बंड में घखायते अदर सुझसे अजान दे और में दा कर सकता हैं अगले फान यह सबर्ना आपने को अगले कि लिए है logically करें में भी बंचानल कंजökा Um до men कि अबस आएक पूल के जा भी है bak eip जो ऑँ जो कि विडियो काल के ये देख और भाई ये बिठा ये वेठा है ये है ये ते बिख आने के लिए ये क्या देख्वा है ये पाइटी के रिपोर्स नौर्वल है, तोड़ा सदिक्कत है, वो सब सही हो जाएगा, चिंता करने जड़ूत लिए, जाला खाता नहीं है, ताइम से ठाइब है, डाड भी रहते हैं, अजा भी रहते हैं, फिर मम्मी को दिखाया मैं, मम्मी को मैं कही रहा है, रूना नहीं, मम् अभी नहीं, अभी तो मैं आया हूँ, उसको आजाने, तो 3-4 दिन फिक ठाप हो जाएगा, तब कि तुम को लिवा ले चाहिए, पिर मम्मी को देख ला हूँ, तो क्यों नहीं बजी में दारी करये वाला, पहले हुआ देख ला, फिर आओ 2-3 दिन में, तो अभी सुन के तस भाईो मैं अकेले हूँ, मैं सकते बड़ी हो, अपि भाईो मैं, अभी लिगता कि भाई लोग है, उन्हीं से माईका है, मा आने, मा भी बिमार पे हूँ, जले मा में चिलता लगी तो भगवान नहीं सके कि भाई को बिमार कर दिया, लेकिन आपी ठीक है, जाओंगी मैं, और तुमको देखने की चाहँ तो वीडियो कालता है, लोगने का चलो ठीक है, क्या करें, या भी जिम्मेदारिया कोई बनाने की होने वाला नहीं, तो ठीक है, करते हैं, फिर आप भी से में, अप्तक्य नहीं पादादा है, तो जियर में करते हैं, आप लोगाई हूँ, कि जैसा कि मैंने आप लोगों से बताया था कि मेरे भाई की तवियत बहुत ज्यादा खराब हो गए थी, बहुत ज्यादा कंडिशन उसकी खराब थी, लेकिन अभी सुनके बहुत अच्छा है, वो ठीक है, काफी आराम है, उसकी नाक वाक में जो भी पत्ती लगी थी, और जो बत्ती दवाड अली थी, वो अभी डॉक्तर आया है, जस्ट अभी एक गंटे पहले आया है, तब कल तो उसका पट्टी वट्टी सब निकाल दिया है, आराम है उसको, तो मेरे भी जान में जाना आ गया है, कि मेरा भाई अब बिलकुल ठीक है, और अभी गुलोपोस्त तो उसको चड़ रहा है, कल उसकी छुटी कर देंगे, अब देखें कल कितने वजे करते हैं, ये नहीं पता, लेकिन हाँ ठीक है, तो थोड़ा सा मेरे भी जान में जाना आ गई, कि मेरा भाई अच्छा हो गया है, क्या करें पापा की जाने के बाद ना, अब वही है, बाप नहीं समझ सकते हैं, तो अब मुझे बहुत अच्छा है, सुन करके अभी मुझे बहुत सुगूना है, अभी मैं अपने भाई से ही बात कर रही थी, एक धेंटा पहले, तो अभी ठीक है, और मम्मी मेरी होस्पिटल में थी, तो अभी चली गई है, मतलब मेरी भाई का दोस् अभी मेरी हैं, हमने का चलो ठीक है, जो कुछ खाना वाना होगा तो फिर मंगा लेना और खापी लेना, अभी सुकून जाना आई है, तो अभी मेरा भाई अच्छा है, जो है, ठीक है, तो बस फोड़ा सा लापर वहा है, खाने पीने का धेयान नहीं गयाता है, तो अब घर जाए तो फिर उसको संझाओंगी, अभी तो मैं नहीं जाता हूँगी, लेकिन किपी अहां भी बनाने लाने वाला नहीं है, लेकिन हां जाओंगी, अब देखिए, जो मेरे हस्बिन को ताह मिलेगा, तग मैं इनको साथ जाओंगी, ये कह रहे हैं, अभी ठीक ठाक है, मम्म जाओंगी, तो यही मम्म खा रही थी, और अभी चाय चड़ाई होने, तो अभी चाय पन जाएगी, तो चाय पी होगी, तो आज कापी मज़े अच्छा लग रहा है, तो अभी वो आज आएगा, या मैं जब जाओंगी, तब उसको संझाओंगी, मेरे हस्बिन भी बहुत ड चला रहे थे, कि तु गुटका खा जाएगा, यह उट पटांग चीज खाएगा, लेकिन तेरे पास फल खाने का टाइम नहीं मिलता, तुझे तु खा जरूर का, और नहीं, बहुत डाट के आएगे, उसको चला के भी आएगे, समझा के भी आएगे, तो देखे कितना चाय देखाती हो, कि मेरी चाय पक गई है, कि मैं फिर मने गया आप लोगों के, बहुत अच्छे होंगे, तो बस अभी मैं सुबस में नहा चुकी हूँ, और मैंने अपने इस देव सब की पूजा की है, और आज मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ यह मेरे पापा है, जो मै इनकी सबसे पहले सर्थम पहले पुजा करती हूँ, कि कि इनी से मुझे अपना जीवन मिला है, और इनी से मुझे सब कुश मिला है, और यह मारी दुर्गा मा है, यह गडेश जी है, यह लच्छी जी है, और यह शादा माई है, और यहाँ पे जैस्ट नीचे मैंने जो है, अपने भोले बाबा की फोटो रखी है, मूर्ती है, पारवती है, गनेश है, और इधर शरश्रती माई है, और इधर जस्ट इसके मंदिर के वगल में मैंने हनमान जी रखा है, आप लोग देख रहे होंगे जो है, और उधर कामतानाथ बाबा की फोटो है, तो बस, और क्यूं में बैडरूम में नहीं रखा जाता है भगवान की फोटो, लेकिन भगवान तो हर जगे है, कड़कड में है, मेरे मन में है, तो उनको अपने पास लखने में क्या है, है कि नहीं, पूजा तो शर्दा से होती है, मन से होती है, कोई जगे से नहीं होती है, तो बस अभी मैंन पूजा किया है तभी जेस्ट में जा रही हूँ दाल मेरी पक गई है और आज मैं क्या बनाई हूँ आप लोग पता नहीं जानते हैं कि नहीं एक कोदू होता है कोदू का चावल होता है तो मेरे हस्बेंड इलहावाद गए थे तो वहां से ले करके आए हैं तो वो मैंने बना बनाया और रामदाने की तरह छुटा-छुटा हूँ ऑर मैं अपने भाई के आप बी फोन की थी तो वो विल्कुल स्वश्था है अच्छा है मेरे से बात किया मुझे बहुत अच्छा लगा तो हमारा तो हमारा कल से मन बहुत अच्छा है क्यूंकि सुन करके अच्छा लगा कि मेरा भाई अपस्वस्थ हो गया है अभी जस्ट भाई से बात हुई है तो आज उसको डिश्टार्ज कर देंगे होस्पिटल से लगए दो बजे छुट्टी हो जाएगी तो अभी मम्मी घर पे हैं मम्मी भी जाएगी क्योंकि बिल पे करना होगा वहाँ पर जो है तो अभी बात होई है तो चायवाई प्या है बता रहा था बीदी तो मैंने कारती तो डिरवा दिया था मुझे विल्कुल से तो असर आ था तो अभी तो देखे ठीक है अब तो हाल-चल सुन करके अच्छा लगा था वीडियो कॉल भी किया था वीडियो कॉल से भी देख लिया और अभी ठीक है वो अब फिर जब मैं चलूँगा तो फिर तुमको लिवाद चलूँगा क्या करूँ यहां भी कोई बनाने खिलाने वाला नहीं कहें तुम चली जाओगे मेरी भी ड्यूटी है स्पूल है मेरे देर दो बजे तक आता हूं कैसे घर में मैनेज करेंगे तो इस खिल से मल मेरा फिर ठीक है तो अभी अच्छा है भ cay भगां से यही प्राक्ना है कि नेरे माइके में सबभी लोग ठीक रहें सुस्ट रहें क्योंकि पापा के जहाने के बाद मां सभड़ा सभ रिख बड़ा तकवीसह तुमार्वान नहीं को बादा हो जैदी के और लिखा तो मम्मी को मेरे साहस दिया जबकि मम्मी की तbiyat ही खराप थी उसी को दिखाने गया था लेकिन उनको दिखा दिया अपना false admit हो गया जो है लेकिन मम्मी मेरे इतनी साहस की अपनी तरफे धरा होने के बावजूद भी अपने बेटी को देख रही हैं ये क्या कम है क्या चले ठीक है हम खाने में जुटते हैं चलते हैं चाय बनाते हैं मैंने का आप लोगों से मॉर्णिंग में बात कर लेते हैं और मेरा भी वीडियो कंवे नानी का दिल्कुल मन नई कर रहा था क्योंकि मेरा दिमाग बड़ा जो है टेन warrior अव्यंस यह और सही है दू घर में गर कोई बीमार हो जाता तो किसी कीचीर यह मन नई लगा करता हूँ अब दिमाग में बहुत से पतनी कैसे ख्याल आते रहते हैं अब मतलब भगवाल सेह कि भगवाल स्वस्त राकना का है श्कार में नम जार्पाउं MA waż मेरी शाति के उसे ने उस तशलिय में Lets पर आपने बहुत ज़्यादाना कि पीछ निए ठीक है कि दाने बहुत ज़्यादा गूहरी निकली है तो इसलिए मैंने नाइसिव लगा रखा चले ठीक है पिर दो आपस तब के लिए बाइ-बाइ हलो तो बस वी सोगे का टाइम है तो बस जाज मी लेड़े सोगे तो बस मेरी भिंडी पक गई थी तो रिधर ये देखे मैं रोटी भी बनाने लगी थी और आटासान के मैंने रख लिया था तो बस यहाँ पे मेरी मेरी रोटी भी बन रही थी और आज मैंने ये देखे काकुन बनाया है तो जो गाउं के होंगे तो वो जानते होंगे कि काकु बनता है और इसकी बहुत से लोग खीर भी बनाते हैं तो बस मेरे हस्बेंड लाये थे तो आज मैंने यही बनाया था क्योंकि मेरे हस्बेंड यह सब चीज खाने के बहुत सौख ही इन है तो बस यहां पर मेरी डाल भी बन गई तो ठीक